नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रोहतास निमी है और आप सभी का सवागत है हमारे यूटूब चैनल निमीजी नेट पर दोस्तो आज का हमारा topic होने वाला है research attitude research attitude में हम ये जानेंगे कि research क्या होता है इसका meaning क्या होता है type of research क्या होते है तो इन सभी के वारे में हम जानेंगे दोस्तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि सोद का meaning क्या है, सोद का earth क्या है यानि कि सोध के वारे में हमें basic चीज़ पता होना चाहिए क्योंकि तभी हम आगे research कर सकते हैं तो दोस्तों सोध के अंदर जो एक सबसे पहली चीज़ आती है वो होते हैं हमारी समस्या यानि कि problem, problem identify करना हमारे लिए बहुत जरूरी है क्योंकि अगर हमारे पास हम ऐसी प्रोब्लम लेते है जिसका solution अल्रेडी है तो हम research नहीं कर सकते तो इसलिए हमारी जो प्रोब्लम है वो बिल्कुल नहीं होनी चाहिए नहीं का मतलब यह है दोस्तों कि उसका समाधान अभी तक नहीं खोजा गया हुआ हो और हो सकता है उस पे काम हो गया हो जरूर हो गया हो काफी लोगों नहीं क्या हो लेकिन उसका completely solution ना हुआ हो तो इस तरह की हम समस्या उसके अंदर लेते हैं और सोद के अंदर क्या होता है दोस्तों इसके अंदर जैसे मानवे ग्यान में ब्रिद्धी होती है यानि कि हमारी जो knowledge है वो increase होती है और अगर इसे हम English के अंदर देखे तो दोस्तों जैसे रिसर्च का बनता है री पलस सर्च यानि कि किसी तथे के बारे में हमें बार बार घोजना उसकी जो समस्य है उससे related तथे को इकत्रित करना और उससे जो result निकलता है उसके अधार पे हमें देखना कि हमारा समाधान खोज की जाती है यानि कि नहीं नहीं चीजे खोजी जाती है और इसके अंदर जो हमारा पुराना जो ग्यान है उसको increase किया जाता है और यह जो चीज है दोस्तों यह question paper में आती है कि अनुसंधान के अंदर क्या किया जाता है तो वो option दे देंगे कि नवीन तथ्यों की कर रहा है वो करेंगे उसमें आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा अब देखिए अब हम बात करते हैं अनुसंधान की विसेस्ता है क्या होती है दोस्तों इसमें से काफी बार question आता है विसेस्ता हो में से तो यह हमें करना जरूरी है तो थोड़ा सा एक वर ध्यान से दे विज्यानिक नहीं है नहीं वो विज्यानिक होनी चाहिए systematic होनी चाहिए और विवस्थित तरीके से होनी चाहिए उसके बाद में जैसे यह चीज हमारी आगी कि नवीन ज्यान के अंधर व्रिधिक की जाती है कि हमारा जो ज्यान उसके अंधर increasement किया जाता है उसकी बाद में जैसे हमारी जो सोध है दोस्तों वो विषवसनियं होनी चाहिए उस पे लोग विषवास करें इस तरह की हमारी सोध होनी चाहिए और सोध के इंदर क्या होता कि जैसे गुणात्मक और परिनात्मक परदतों की व्याख्या की जाती है यानि कि इसके अंदर क्या होता है कि हम जैसे गुणातमक और परिनातमक जो चीजे होते हैं उनकी हम व्याख्या करते हैं गुणातमक का अगर मैं बात करू तो जैसे कि वो एक एक एक्जामपल लेते हैं जैसे कि हमारे देश के अंदर जो लड़कियां हैं उनको मा होता है दोस्तों और भी हम इसके अंदर देख लेते हैं काफी सारी चीजी आते हैं और एक चीज और मैं आपको बता दो दोस्तों की हम थोरी चाहे कितनी भी पढ़ ले जब तक हम कोश्चन नहीं करेंगे तब तक हमारे जो अब वही बात आती है दोस्तों अगर हम किसी को बारवार रोटी पोना सिखाए रोटी इस तरीके से बनाई जाती है तो वह रोटी बनाना नहीं सिखेगा जब तक वह उसको प्रैक्टिकली करके नहीं देखेगा तो इसलिए मैं कहे रहा हूं कि बारवार कहता हूं कि ओल्ड पेपर हमारे लिए करना जरूरी है तो अब यह आगे आता दोस्तों हमारा सोध की विधिया यानि की अनुसंधान की विधिया टाइप आफ रि रिसर्च में मुख्य रूप से दो तरह के होती है एक होती है दोस्तों हमारी फंडामेंटल रिसर्च यानि कि से मुल्भूत अनुसंधान या बेसिक अनुसंधान भी कहते हैं इसे कई तरके से पुकारा जाता है तो इसके बारे में हमें पता होना चाहिए और एक चीज इस इसके अनुसंधान के अंदर क्या होता है इसके अंदर हम किसी विग्यानिक नियम का उत्पादन करते हैं अब देखिए इसे हम एक एक एक्जाम्पल के थुरू समझे तो जैसे न्यूटन ने ग्रैविटेसिनल फोर्स का सिधान्त दिया था तो वो क्या होगी हमारी फंडा किसे रिलेटिड है जो चीजे हमने मूल भूत अनुसंधान में यानि कि जो नियम कानून और जो ख्योरी हमने बनाई वो इसके अंदर अप्लाइड करेंगे यानि कि प्रयोग कर करके देखेंगे अब वही एक्जाम्पल आता है जैसे न्यूटन ने ग्रैविटेसिनल फोर चनाते हैं अप्लाइड रिसर्च में से इसको थोड़ा सा अप ध्यान से देख लेना और इसके हम कोश्चन करेंगे तो आप अच्छे से समझ जाओगे और आगे आता है दोस्तों हमारा और भी काफी तरह की रिसर्च है जैसे अब बात करते हैं जैसे कि इन एग्जमपल दिया था कि हमारे देशके इंदर लड़किया मर रही हैं अगर उनकी काउंटिंग की बात करें किस राज्य में कितनी मर रही है और गाउं लेवल पर हर लेवल पर वो देखे तो वो क्या होगी यानिकि की कॉझांटिटिटिव सोध हुगी और अगर हम इस के अंदर ये डिफरेंस है और अगली रिसर्च आती है दोस्तों हमारी वरणात्म कनुसंधन जैसे की नाम से ही पता चल रहा है कि इसके अंदर हम किसी समस्या का अच्छे से वरणन करते हैं और तब जाके हम उसका समाधन खोजने का प्रयास करते हैं उसके बाद आता है जैसे एक्सपलेनरेटरी यानि कि इसके अंदर क्या होता कि एक्सपलेन करना किसी चीज़ को अच्छे तरीके से एक्सपलेन करने की कोशिस की जाती है यानि कि किसी थ्योरी आधी को पूरी तरह से एक्सपलेन करने की जो रिसर्च की जाती है उसे हम एक्सपलेनरेटरी रिसर्च कहते हैं और दोस्तों अगली रिशर्च आते हैं हमारी exploratory यानि कि खोज पुरुन सोद इसके इंदर हम क्या करते हैं कि जो समस्या होते हैं उसको अच्छे से खोजने का प्रयास करते हैं कि real में ये समस्या है क्या यानि कि इस तरह की समस्या जिसको अभी तक's परवासित नहीं किया गया है, यानि की जिसका हमें अच्छ शे नहीं पता चला है कि यह समस्या क्या है तो इस तरह एक जो खोज की जाते हैं, उसे हम खोज पूरण सोध कहते हैं, और उसके बाद आता है दोस्तों प्रयोग आतमक सोध यानि की experimental सोध है इसके अंदर हम experiment करकर के देखते हैं कि क्या चीज करने से क्या हो रहा है जैसे कि विज्यानिक होते हैं वो experiment वगरा करते रहते हैं दोस्तों हमारी अगली research आती है deductive तथा inductive research इसके अंदर निगमन तथा आगमन विधी हम कहते हैं देखिए निगमन विधी के अंदर क्या होता है पहले हमें नियम बता दिया जाता है उसके बाद हम उधारनों के दवारा उस समस्या को समझने की कोशिश करते हैं उसका समाधा खोजने की कोशिश करते हैं और इस विधी में जो सिधान्त और प्रिवासा है वो हमें पहले ही बता दी जाती है बाद में उस सिधान्त का प्रियोग बताया जाता है यही से हमारे question आते हैं और एक और चीज इसके अंदर जो important है दोस्तों निगमन विधी के अंदर निगमन आगे हम बात करते हैं जैसे की आगमन विधी आगमन विधी जो है वो निगमन विधी की अपोजिट हम कह सकते हैं इस विधी में क्या होते हैं दोस्तों हमें विशेश से हम समानने की और चलते हैं इसमें विशेश तथ्य घटनाव को हमें पहले जिकर किया जाता है उसके छोटी छोटी चीज़े हमें पता होना चाहिए और इन ही मेंसे हमारे question बनते हैं अभी जैसे हम आगे question करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि किस तरीके से question आते हैं इनमें जो सोद की जाती है उसे हम empirical research कहते हैं और उसके बाद आता है दोस्तों एतिहासिक सोद अब ये देखी, एतिहासिक सोद में क्या होता है इसका संबंद भूत काल से होता है यानि कि जो जो चीज बीट चुकी है उसके बाद हम research करें तो उसके हम क्या कहते है historical research या एतिहासिक सोद कहते हैं उसके बाद आता है दोस्तों किरियात्मक सोद अब देखी हमने देखा था कि किरियात्मक सोद से कितने question पूछे गई थे तो इसे समझना जुरूरी है देखी इसके अंदर क्या होता कि किसी समस्या का जल्दी समाधान पाने के लिए जो research की जाते हुचे हम क्या कहते हैं किरियात्मक सोद कहते हैं और किरियात्मक सोद में दोस्तों और भी काफी तरह की बाते हैं वो हम जब आगे पढ़ेंगे जैसे step of research की बात करेंगे तो उसके अंदर कियात मक सोध आएगा तो हम इसके بारे भे बात करेंगे और जब हम question करेंगे तो भी हम इसको अच्छे से समझेंगे अगली सोध आती है दोस्तों हमारी विसलेशन आतमक सोध यानि की एनलिटिकल सोध इसके अंदर हम क्या करते है दोस्तों जो हमारे पास सूच रहे होते हैं उनका अध्यन करते हैं यानि कि उनको analysis करके देखते कि क्या है क्या नहीं है और उसके बाद आते हैं दोस्तों हमारी सिधानतिक यानि की theoretical सोध इसके अंदर हम क्या करते हैं जो हमारे पास सिधानत वगरा है उसको लेकर हम सोध करते हैं दोस्तों हमारी अगली research आते है निदानिक सोध यानि की diagnostic या clinical research है इसके अंदर क्या होता है दोस्तों एक समस्या से related सभी तत्वों के वारे में हम बात करते हैं उससे related जितनी भी बाते होते हैं उस पे हम देखते हैं कि क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता है जैसे कि इसे हम एक example श्मकल के रूप में देखें दोस्तों की जैसे कोई घृसग वातवरन कीशा हैं और वहांपे जो लोग है वो किस त्रिके से रहते ain की अच्छे त्रीके से रहतें या गंदे त्रीके से रहतë यानि कि जो विमारी फैली है उसके क्या क्या reason हो सकते हैं उसको पूरे तरीके से हम देखते हैं इसी तरीके से क्या होता है किसी समस्या को हम लेते हैं और उससे related सारी चीजों को हम देखने का प्रयास करते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं निदानिक सोद कहते हैं दोस्तो हमारी अगली सोद आती है एक्स पोश्ट फैक्टो रिसर्च यानि कि इसे हम हिंदे में कहते हैं कार्योत्तर अनुसंधान या पस्चोन मुखी अनुसंधान कहते हैं और ये जो रिसर्च है दोस्तो ये हमारी ने बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है क्योंकि इसमें से काफी कोशन आते हैं और देखिए इसे हम समझने की कोशिश करते हैं इस सोद में हम एक सवतंतर चरका आसरीत चरपर पढ़ने वाले प्रभाव के बारे में जानते हैं और एक्स पोश्ट फैक्टो यानि परभाव हुआ कितने लोग मर गए और कितने लोग बिमार हो गए क्या कुछ हुआ वो हम परभाव जानने की कोशिश करते हैं तो उसे हम कहते हैं एक्स पोश्ट फैक्टो यानि कि पहले कोई घटना घटी है उसका बाद में क्या प्रभाव पड़ा है उसका जो प्रभाव जानने की कोशिस करते तो उसे हम कहते है एक्स पोस्ट फेक्टो रिसर्च कहते है इस रिसर्च में दोस्तो एक चीज हमें ध्यान रखने की जुरूरत है कि जो इंडिपेंडेंट वैरीवल है यानि कि जिसे हम चेंज नहीं कर सकते ऐसी घटना जिसे हम चेंज नहीं कर सकते उसका जन जीवन पे या किसी चीज पे क्या प्रभाव पड़ा है उसको हम जानने के लिए जो research करते हैं उसे हम कहते हैं expose factor research कहते हैं यानि कि इसके अंदर क्या होता है सवतंतर चर्प का आशरित चर्पर पढ़ने वाले प्रभाव के बारे में जानते हैं यानि कि एक चीज बिलकुल फरी है उसे हम चेंज नहीं कर सकते जैसे सुनामी मैंने बताया सुनामी को हम रोक नहीं सकते वो आएगी तो आएगी और उसके बाद में जो effect पड़ेगा यानि कि dependent variable जो बिमारी वगरा होगी वो किस तरीके से होई अब जो बिमारी है देखी बिम कि जरूरत है और दोस्तों अगर आपको ये समझ में ना आए तो आप हमें comment box के जरीए पूछ सकते हैं मैं आपके सभी सवालों का जवाब देने की कोशिश करूँगा हो सकता है वीडियो में कई चीजे समझ में ना है तो आप मेरे को बता देना मैं आपके सभी सवालों के जवाब देने की कोशिश करूँगा और ज्यादा हमें तब समझ में आएगा जब हम question करेंगे तो उसमें हमें live देखने को मिलेगा कि किस किस तरह से question पूछे जाते है तब हमें ये चीजे ज्यादा अच्छे से समझ में आएगी और आगे हम बात करते हैं दोस्तों कि longitudinal research इस के अंदर जैसे इसके अंदर मान के चलते हैं कि जैसे 50 सालों से कोई चीज चली हुई आ रही है तो उसके हर 5 साल में क्या क्या बदलाव हुए है तो वो चीज हम जानने की कोशिश करते हैं अब जैसे हम mobile का example लेते हैं कि आज से 10 साल पहले कैसे था उस से 10 साल पहले कैसे था यानि कि 50 सिल का साल का हम डेटा ले और उसमें देखे कि मोबाईल में किस तरीके से परिवर्तन आया है तो उसे हम कहते हैं लोगनी ट्यूडिनल रिसर्च कहते हैं और उसके बाद आता है दोस्तो कार्ण परभाव यानि कि casual रिसर्च इस तरह की रिसर्च में हम किसी एक चर के वाले परभाव के वारे में जानते हैं यानि कि इसके अंदर क्या होता है कि एक चीज का दूसरी चीज पर क्या प्रभाव पढ़ रहा है उसके अंदर हम देखते हैं दोस्तो अगली रिसर्च आते हैं हमारे पास सेंस रिसर्च इसके अंदर क्या होता है दोस्तो इसके लेते हैं उसमें हर एक व्यक्ति से मिलते हैं इसमें संपूर्ण जनसंख्या की गणना की जाती है इसमें सैंपलिंग का प्रयोग नहीं किया जाता और इसमें हम हर एक व्यक्ति से मिलते हैं और नॉर्मली क्या होता है दोस्तों हम जब रिसर्च करते हैं तो जैसे दस लोगों दस लोगों में से हमने किसी एक व्यक्ति को चुन लिया यानि कि वो एक सेंपल के तोर पे हम व्यक्ति लेते लेकिन इसके अंदर क्या होता है कि हम हर एक व्यक्ति से जाजा के मिलते हैं तो इसे हम क्या कहते हैं सेंस रिसर्च कहते हैं जैसे कि हमारी जनगना होती है तो दोस् दोस्तों अगर आपको किसी भी तरह की कोई चीज समझ में नहीं आयैं, कोई टाइप समझ में नहीं आया है, तो आप हमसे पूछ सकते हैं, Comment Works के जरिये पूछ सकते हैं, दोस्तों आज हम रिसर्च के अंधर variables के बारे में जानने वाले हैं, अनुसंधान के proprietária के बारे में, तो आप ये अच्छे से समझ ले कि अनुसंधान में चर क्या होते यानि कि variable क्या होते किन्हे कहते हैं अक्सर इसमें confusion बना रहता है स्टूडेंट अच्छे से नहीं समझ पाते तो आज किसी वीडियो में हम बहुत ही अच्छे से और आसान तरीके से समझेंगे कि अनुसंधान हो या फिर जिसका कोई गुण हो जैसे कि भूकम बीमारी नमक नियम गाड़ी इत्यादी चर की काफी तरह की विश्यस्ताई हो सकती है जो या तो चर खुद प्रभावित हो सकता या फिर किसी दूसरी वस्तू को प्रभावित कर सकता है अब देखिए इसके अंदर हम असान चीज़ पर इफेक्ट पड़ता हो या फिर वह खुद प्रभावित हो ठीक है जैसे कि हमने भूकम की बात की भूकम पाता है तो हमारे जीवन है अस्तवेस्त हो जाता है बीमारी होने से हमारा जो सरीर हो खराब हो जाता है नमक अगर किसी चीज़ में ज़्यादा पड़ ज जाती है नियम तोड़ने से और या नियमों का पालन करने से हमारी चीज़े अच्छी और बूरी हो सकती है और गाड़ी है गाड़ी को भी सही चलाने से वो सही चलेगे और गलत चलाने से वो हमारा accident कर सकती है यानि कि चर का मतलब कोई भी ऐसी वक्त वस्तू यह वो या तो किसी और चीज को प्रभावित करती हो या फिर वो किसी और चीज से खुद प्रभावित हो ठीक है और यहां पर अगर आप इंग्लिस में पढ़ना चाहे तो इंग्लिस में भी पढ़ सकती है वेरियेवल्स और एनिधिंग कैन एफेक्ट और चेंज दर रिजल्ट ऑफ स्टड़ी यानि कि किसी भी स्टड़ी के रिजल्ट को चेंज करने के अक्षमता रखते हो उसे हम क्या कहते हैं और इसमें देखे अब हम एक्जांपल के त्रिव समझने की कोशिश करते हैं कि वेरियेवल्स क्या होते हैं जैसे एर पॉलिशन एक वेरियेवल है एक चर है अब देखे एर पॉलिशन जब बढ़ेगा ज्यादा एर पॉलिशन होगा तो क्या होगा डीजीज यानि कि बीमारी बढ़ने लग यहां पर दो चर है हमारे पास एक तो है air pollution और दूसरा disease तो अब देखिए जो disease है वो किस के ओपर dependent है? एर pollution के उपर depend करती है disease ठीक है तो इसमें जो air pollution है दोस्तो इस चर के दबरा ये चर प्रभावीत हो रहा है तो यहाँ पर आपको समझ में आ गया कि कौन कौन से चल रहा है हमारे air pollution और disease है और कौन किस से प्रभावित हो रहा है ये भी हमें समझ में आ गया अब देखें इसमें और भी कुछ example देखते हैं variables के जैसे student slips और effect study score यानि कि अब देखें student है वो सोएगा तो उसका जो study score है वो प्रभावित होगा अब देखें इसमें दो तरीके से प्रभावित होगा अगर student बहुत ज्यादा सोएगा ठीक है तो भी उसका जो score वो down चला जाएगा और अगर student बिलकुल भी नहीं सोएगा दिन में मालो दो सोता है तो भी उसका जो score वो effect होगा ठीक है यानि कि जो score वो इसके सोने के उपर प्रभावित कर रहा है यहां पर दो हमारे variable है यह हमें पता चलगे अब दूसरे जैसे global warning बढ़ने से क्या होता है हमारा temperature increase हो जाता है तो यहां पर भी दो variable होगे और अगले जैसे eating ice cream ice cream के ख अब शुकार हो जाता है तो मेरे खalsh आपको समझ में आ रहा हुगा अच्छे से कि वेरीवल क्या होते हैं तो इस तरह की कोई वी चीज जो यहां तो खुद प्रभावित होते हो किसी चीज से या वह सकते हैं और आगे हम इसकी बात करते हैं की चर है उसके कितने कितने त्रह के हो सकते में में जो चरों की हम बात करेंगे अब ले कि सबसे पहली जो चीज आती है टाइब व अन्दर सबतंतर चर independent variable अब देखे इंडिपैंडेंडन्ट का मतलब होता सबतंतर यानि उसका किसी भी चीज के उपर कोई परभाव नहीं पढ़ता वो बिलकुल फरी होती है इस तरह के चर पूरी तरह से सवतंतर होते इन पर किसी का भी कोई परभाव नहीं पढ़ता जैसे कि सुनामी को हम रोक नहीं सकते ठीक है दोस्तो यानि कि इस तरह के जो चर होते वो बिलक तो हमारी independent variable यानि कि सवतंतर चर ठीक है और अगला आता है दोस्तो हमारा आशरित चर आशरित यानि कि dependent वैरियेवल यह चर कुछ इस तरह के होते हैं जिने हम नियंतरित कर सकते हैं अब देखें यह ऐसे वैरियेवल होते हैं जिनको हम कंट्रोल कर सकते हैं उसके प्रभाव को कंट्रोल कर सकते हैं जैसे कि किसी व्यक्ति को बुखार हो गया हो तो उसे हम दवाई देकर ठीक कर सकते हैं इसके अंदर क्या होता है दोस्तों ये जो चर होता वो किसी और चीज के उपर depend होता है जैसे बुखार की हमने बात की तो बुखार किसी और के उपर depend है इसे हम कंट्रोल कर सकते हैं कम कर सकते हैं ज्यादा कर सकते हैं और आगे आते दोस्तों हमारे पास मध्यवर्ति चर यानि कि interviewing variable mediating इस तरह के यह देगे इस तरह के चर को हम पूर्ण रूप से देख नहीं सकते लेकिन यह है चर सवतंतर चर और आसरित चर के बीच सामिल होता है अब देखिए हमने बात की थी यहां पर dependent और independent variable की जो मध्यवर्ति चर होता है इन दोनों के बीच में चर होता है और फिर होगे बच्चे ने खाई तीजर और फिर वो बच्चे स्कूल नहीं जा पाया ठीक है यहां पर अगर variable की बात करें तो कई तरह के variable है जैसे एक होगी आईस क्रिम होगी ठीक है और फिर बच्चे ने उसको खाया और फिर होगे बुखार और फिर effect क्या पड़ा कि वो school नहीं जा पाया अब देखी अगर हम इन दो चीज़ की बात करें दो की हम बात करें ठीक है तो इन दो के बीच में ये variable भी आ रहे हैं तो इन इनको हम क्या कहेंगे या interviewing variable mediatting variable कहेंगे ठीक है और आगे हम देखते हैं दोस्तों moderator variable यह क्या होते हैं यह सवतंतर और आसरिट चरके वीच सम्मधh को सुधारने काका पाम करता है अब यह देखिए जो सवतंतर और आसरिट याने की dependent और independent variable है उनके वीच में जो सम्मध उनको सुधारने काका काम करते हैं अब देखें यहीं पे हम example के तोर पे लेके सलते हैं कि बच्चे ने ice cream खाई और वो school नहीं जा पाया, ठीक है, हमें पता क्यों नहीं जा पाया, क्योंकि उसको बुखार हो गया, अब देखें बुखार हम चाहे तो 5 दिन में भी ठीक कर सकते हैं, और अगर हम care ना करें तो हो स school जल्दी जाने लगेगा, तो यह हमारा क्या हो गया दोस्तों, हमारा moderate variable, यानि कि दोनों के संबंदों को सुधारने का काम कर रहे हैं, ठीक है, और आगे आते हैं दोस्तों, हमारे पास नियंतरित चर, control variable, इस तरह के चरों को हम अपनी आवशक्ता के अनुसार नियंतरित कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों, और इसे यानि कि जो हमारे need है, उसे कम करना है, ज्यादा करना है, उस हिसाफ से हम कर सकते हैं, अगला आता है दोस्तों हमारा confounding variable, extra variable that have a hidden effect on your experimental result, अब देखिए, इस के इंदर क्या होता है दोस्तों, इस के इंदर कोई ऐसा अरे पास variable होता है, ज बच्चे ने आइस्क्रीम खाई, उसको बुखार हो गया, बच्चा स्कूल नहीं जा पाया, अब देखिए, हमें लग रहा है कि बच्चे ने जो आइस्क्रीम है, वो खाने से उसको बुखार हो गया, हमें ये पता चल रहा है, लेकिन इसका एक और reason भी हो सकता है कि बुखार होने का reason कुछ और ही हो, डेंगू मच्चर ने काट लिया हो, मलेरिया हो गया हो, या कुछ और हो गया हो, गन्दा पानी पीने से बुखार हो गया हो, और वो फिर स्कूल ना जा पाय हो, और हमें लग रहा हो कि बच्चे ने आइस्क्रीम खाई है, इसलिए वो बि अब देखिए Latin variable के इंदर क्या होता है एग अब देखिए यह वही बात आते हैं जैसे हमने एक्जाम्पल लिया था कि बच्चे को बुखार हो गया ठीक है बच्चे को बुखार होने के कही रीजन हो सकते हैं जैसे उसने हो सकता है गंदा पानी पी लिया हो या फिर मच्छर ने काट लिया हो ठीक है अब यह जो वेरियेवल होते हैं छोपे वेरियेवल इनको हम डैरेक्टली मेजर नहीं कर सकते हैं कि बच्चे ने कितना गंदा पानी पिया किस वज़े से बुखार होई क्या हुआ यहने कि उनको हम मेजर और अबजर्व डैरेक्टली रूप से नह अब यही एक्जांबल हम लेके चलते हैं कि बच्चे ने आईस्क्रीम खाई उसे बुखार हो गया अब हम यह देख सकते हैं कि बच्चे ने एक आईस्क्रीम खाई थी या 10 आईस्क्रीम खाई थी या कितनी आईस्क्रीम खाई थी ठीक है यह हमें डैरेक्टली पता चल रह रहा है ठीक है ज्नकों डाइड डियेक्टली देख सकते और मेज़़ कर छकते हैं उन्हें क्या कहते है मैनिफेस्ट वेडियवल कहते हैं आगे आता है दोस्थों हमारे पास ऐंडोजयनियस क्वेडियेवल इसके इंदर क्या होता है दोस्तों similar to dependent variable ये dependent variable की तरह ही होते हैं they are affected by other variable in the system ये दोस्तों वही है कि dependent variable के तरह होते हैं आसरी तरह होते हैं जो किसी और के दवारा प्रभावित होते हैं हमारे study के अंदर दोस्तों आगे आता है हमारा dummy variable अब देखे dummy variable क्या होता है record category variable in series of binary variable ये दोस्तों ये जो दोनों variable है ये eco matrix के अंदर use होते है जो statics विगरा होता है यानि कि जो e commerce के जो platform होते वहां पे ज्यादा तर ये इनको use किया जाता है ठीक है तो इसके अंदर चलो मैं बता देता हूं ये हमारे इतने ज्यादा नहीं आएगा ये variable आज तक मैंने नहीं देखा ये question paper में फिर भी हम जान लेते हैं ये क्या करता है दोस्तों ये जो किसी की absence यानि कि किसी की कमी को पूरा करता है अब करें डमी डमी से देखो हमें समझ में आ रहा है कि कि किसी चीज की डमी बनाना ठीक है किसी की कमी को पूरा करना यानि कि जो वैरियेवल किसी चीज दूसरी चीज की कमी को पूरा करता उचे हम क्या कहते हैं डमी वैरियेवल के बार extra खिलाडit team में होता है वो आपकि जिगह लेता वो ख्यलता है तो स्मक्या कहते है कर डंभी वैरियेवल कहते हैं यानी कि variables के बारे में अच्छे से पता चल गया होगा और अगर किसी दोस्त का कोई भी किसी भी तरह का कोई सवाल जवाब है तो वो हमसे comment box की जरीए पूछ सकते हैं हम आपके सभी सवालों का जवाब देने की पूरी-पूरी कोशिश करेंगे और दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छे लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए सेर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी का बटन जरूर दवाएए ताकि आप हमारी आने वाले वीडियोज को परसानी से देख सके हैं थैंक्यू दोस्तों